और जिसके बाद मीडिया से बात करते हुए रेल मंतर अश्वीनी वैशनव ने बताये कि दोनों ट्राक बहाल कर दिये गए आप से इस ट्राक पर ट्रेनों की आवाजाही शुरू को जाए इस दोरान वो भावुख भी हो गय और उन्होंने कहा कि उनके जिम्हेदारी अभी तक खत्म नहीं हुई जिनके परिजन खो गया है उन्हें उनके परिवार से मिलवाए जाएगा वरेस्की ऑपरेशन से लेकर रेलवे ट्राक को वापिस चालू कराने तक रेल मंत्री घटना स्थल पर मौजूद रहें और पूरे ऑपरेशन के निगरानी ग्राउंड जीरो पर रहे करकी और इसी से जुड़े एक बड़ी खबर आपको बता दे ओडिसा के बालस पोर में कोई रेल हादसे की जाँच सीब्याई के तरफ से की जाएगी रेल मंत्र एश्विनी वैश्णाव ने इसकी जानकारी दी है उन्होंने कहा कि हादसे की वज़ा को लेकर कई चीजे सामने आई हैं जिसको देखते हुए आगे की जाँच के लिए पूरे मामले को सीब्याई को देने का फैसला रेल विबोर्ड ने किया है उदर बाला सो रेल हादसे की जो वज़ा सामने आई है वो बेहट चौका देने वाली है अब तक कोई जाँच के मताबिक इस भीशन रेल हादसे के पीछे इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग में बदलाव होना है जिसकी वज़ा से ये हादसा हुआ और इसके रेपोर्ड भी जल्द विभाग को सौपी जाएगी तो वह इस हादसे की जाँच सीब्याई से कराने का फैसला किया गया जिसकी जानकारी रेल मंत्र अश्वीनी वैशनल दिए है रेल हादसे के पीछे किसी तरह की साज़िश होने के बाद सामने आ रही है जिसके बाद रेलवे बोर्ड की तरफ से मामले के सीब्याई जाच किसे फारिश की गई तो बाला सोर में हुए रेल हादसे में अभी तक 275 लोगों की मौत हो चुकी है जबकि 108 शवो की पहचान कर लिए और उन्हें उनके परिवार वालों को सौप दिया गया तो वहें ओडिसर सरकार के तरफ से टोल फ्री नमबर भी जारी किया गया जिस पर फोन कर पेडित परिवार अपने रिष्टदारों के बारे में जानकारी ले सकते हैं साथी शवो को ले जाने के लिए फ्री आम्बुलन्स की ववस्था की गए जबकि बड़ी संख्या में घायलों का इलाज चल रहा है उधर के इंद्र स्वास्त मंत्री मंसुख मांडविया ने रविवार को रेल हाथ से में घायल को ये लोगों से मुलाकात की मंसुख मांडविया विशेश विमान से भुमनेशवर पहुचे थे जहां से वो कटक के अस्पताल गया और घायलों का हाल चाल जाना इस दौरान उनके साथ केंद्रिय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और अश्विनी वैशनव भी मौचूद थे इसके बाद मंसुख मांडविया ने घायलोगों के बैतर इलाज को लेकर भुमनेशवर एंद्र के वर्ष्ट डॉक्टर और अधिकारियों के साथ एक मीटिंग की और उन्हें जरूरी दिशा नरगेश दिये विदेश मंत्री एजयर शंकर नामीबिया के दौरे पर हैं जहां उन्होंने भारतिय समुदाई के साथ बादशीत की इस दौरान उन्होंने बालसोर रेल हादसे का जिक्र की और उन्होंने बताया कि बालसोर में हुए दर्दनाक हादसे पर दुनिया भर के लोगों ने अपनी सॉलिडारिटी टकत की है अपनी सिंपती भेजी है मुझे भी बहुत प्रेंड मिनिस्टर्स और बाकी जो दोस्त जो दुनिया में हैं उनका भी मेसेज आया है प्रधानमंत्री जी को भी आया है और ये एक उधारन है कि आज की दुनिया कितनी ग्लोबलाइस्ट हो चुकी है कि और ये भी है कि दुनिया भारत के साथ कितनी जुड़ चुकी है कि हमारे यहां ऐसी दुरगटना हुई और तुरी दुनिया को लगा कि हमें भी इस समय में भारत का साथ देना चाहिए